रोज की तरह एक चरवाहा अपनी भेडों को घास के मैदान में चरा रहा था तभी कहीं से एक मोटा सुवर वहां आ गया जब चरवाहे की नजे सुवर पर पड़ी तो उसने उसे पकड़ लिया जैसे ही चरवाहे ने सुवर को पकड़ा वो तेज आवाज में चीखने लगा और खुद को छुड़ाने का प्रयास करने लगा लेकिन चरवाहे की पकड़ मजबूत थी उसने सुवर के सामने और पीछे की दोनों पैर रसी से बांग दिये और उसे अपने कंधे पर लटका कर कसाई के पास जाने लगा सुवर जोर जोर से चीख रहा था और चरवाहा चला जा रहा था मैदान में चर रहे भेड़े सुवर के इस बेवार पर बहुत चकित थी उनमें से एक भेड़ कुछ देर तक चरवाहे के पीछे पीछे गई और सुवर से बोली इस तरह चिखते हुए तुम्हें सरम नहीं आती चरवाहा रोज हम में से एक भेड को पकड़ कर ले जाता है लेकिन हम तो यू नहीं चिखते तुम तो बेकार में इतना उत्पात मचा रहे हो सरम करो भेड की बात पर सुवर को बहुत गुसा आया वह और जोर से चिखते हुए बोला चुप रहो चरवाहा जब तुम लोगों को पकड़ कर ले जाता है तो उसे बस तुम्हारा उन चाहिए होता है लेकिन उसे मेरा मास चाहिए जब तुम्हारी जान पर बनेगी तब बहादुरी दिखाना